नमस्कार, Ajayastromoneyguru में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आप सभी के साथ दीक्षा। बड़ी इलायची में घटने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। जी हां, बड़ी इलायची की घरेलू आपूर्ति तुलनात्मक रूप से नीची बनी हुई है। लिवाली में धीरे धीरे सुधार हो रहा है। इसे देखते हुए आने वाले दिनों में हाजिर में बड़ी इलायची घटने के आसार नहीं दिख रहे हैं। Ajayastromoneyguru समय समय पर आपको सही जानकारी उपलब्ध करवाता है, इसलिए हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये सटीक जानकारियां आपके लिए फायदेमंद साबित होती हैं। प्रमुख उत्पादन राज्यों में बड़ी इलायची की दूसरी फसल की आवकें हो रही हैं। कीमत तुलनात्मक रूप से नीची होने की वजह से उत्पादन अपनी इस फसल की बिक्री सीमित मात्रा में कर रहा है। यही वजह है कि आवक तुलनात्मक रूप से नीची होने की वजह से नीलामी में इसकी औसत नीलामी कीमत में रुक रुक कर थोड़ी तेजी आई है। एक दिन पहले हुई नीलामी में बड़ी इलायची की औसत नीलामी कीमत तेज होकर आठ सौ पचास से लेकर छह सौ पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम हो जाने की सूचना मिली थी। असम में इस बार दूसरी फसल को भारी नुकसान होने की चर्चाएं भी सुनी जा रही हैं लगातार। इन चर्चाओं में यदि भरोसा किया जाए तो असम में इस बार बड़ी इलायची की करीब आधी फसल ही आएगी। इसके परिणाम स्वरूप हाल ही में असम से बड़ी इलायची की आपूर्ति में उल्लेखनीय गिरावट दर्ज की गई है। इसकी वजह से नीलामी भी प्रभावित हुई। भूटान और सिक्किम में भी फसल को हानि होने की खबरें आ रही हैं। बहरहाल पहली फसल शुरू होने के बाद हाजिर बाजारों और औसत नीलामी कीमत में थोड़ी मंदी भी आई थी। दक्षिण भारत में मौसम साफ होने की रिपोर्ट आ रही है। बीते सीजन के दौरान फसल के विकास के महत्वपूर्ण समय में मौसम प्रतिकूल बना होने की वजह से गुजरे सीजन के दौरान देश में बड़ी इलायची की पहली सामान्य से काफी कमजोर आई थी। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि पहली फसल के बाद इसकी मुख्य फसल यानी दूसरी फसल भी सामान्य की अपेक्षा करीब पैंतीस से चालीस प्रतिशत तक कम आई थी। यही वजह है कि बीते सीजन में बड़ी इलायची की नीलामी नियमित नहीं हो पाई थी। नेपाल से आयातित बड़ी इलायची का आयात पड़ता पाँच सौ दस रुपये प्रति किलोग्राम के स्तर के आसपास बना होने की जानकारी मिली है। इधर बिक्री बढ़ने से और बड़ी इलायची झुंडी वाली हाल ही में दस रुपये बढ़कर यहाँ फिलहाल पाँच सौ दस से लेकर पाँच सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम के स्तर पर बन गई है। हाल ही में इसमें इतनी ही तेजी आई थी। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की अप्रैल नवंबर अवधि में मात्रा के आधार पर बड़ी इलायची का निर्यात छह प्रतिशत घटकर एक हज़ार तैंतालीस टन का हुआ। नाम मात्र को एक प्रतिशत बढ़कर तैंतालीस तिरासी दशमलव उनचास करोड़ रुपए की हुई। एक वर्ष पूर्व की आलोच्य अवधि में बयासी दशमलव अड़तालीस करोड़ रुपए मूल्य की एक हज़ार एक सौ तेरह टन बड़ी इलायची का निर्यात हुआ था। सर्दियों के मौसम की वजह से बाजार की धारणा प्रभावित हो सकती है और आगामी दिनों में हाजिर में बड़ी इलायची मंदी होने की आशंका नजर नहीं आ रही है।